नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है GENESIS IAS में। दोस्तों, आज हम बात करते हैं किम्बरले प्रोसेस की। क्या है किम्बरले प्रोसेस, क्यों चर्चा में रहा, कैसे बना, इन सारी बातों का हम इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे। तो दोस्तों, किम्बरले प्रोसेस एक अंतर्राष्ट्रीय निकाय है। यह KPCS का एक छोटा स्वरूप है, अर्थात किम्बरले प्रोसेस सर्टिफिकेशन स्कीम। हिंदी में इसको बोलेंगे किम्बरले प्रक्रिया प्रमाणन योजना। दोस्तों, किम्बरले एक शहर है दक्षिण अफ्रीका में, जहां पर हीरे की खदानें बहुत सारी पाई जाती हैं। वो हीरे, हीरों के खदानों के लिए विश्व प्रसिद्ध है। कुछ उसी शहर के नाम पर इस प्रक्रिया का नाम रखा गया है। किम्बरले प्रक्रिया वर्ष 2003 में अस्तित्व में आया। एक फ्लावर रिपोर्ट बनी थी, उसने ये कहा कि कुछ ऐसा होना चाहिए, एक ऐसी प्रक्रिया हो जिसमें विश्व में हीरे के अवैध उत्खनन, उत्खनन तथा अवैध व्यापार के दुष्प्रभावों पर रोक लगाई जाए। इसी तरह की प्रक्रिया को आगे बढ़ाने के लिए संयुक्त राष्ट्र महासभा यानी यूएनजीए ने संकल्प पचपन ऑब्लिक छप्पन में यह बात कहा था। किम्बरले प्रक्रिया देशों, नागरिकों, एनजीओ और उद्योगों के द्वारा मिलकर बनाई गई एक प्रक्रियागत निकाय है। ये वर्ष 2003 से ही कार्य कर रहा है, जैसा कि पूर्ण, पूर्व में ही बताया गया है। वर्तमान में इस प्रक्रिया में कुल चौवन सदस्य देश हैं, जबकि कई सदस्य देश अभी इसका सदस्य बनना चाहते हैं, कई देश इसका सदस्य बनना चाहते हैं। ईयू एक देश के रूप में इसका सदस्य है। भारत भी इसका संस्थापक सदस्य है। मित्रों, जैसा कि आप जानते हैं, भारत हीरा प्रोसेसिंग का विश्व में सबसे बड़ा केंद्र है। सूरत जिसका, अ, भारत में मुख्य केंद्र है। और इस निकाय में अर्थात किम्बरले प्रोसेस में सम्मिलित होने वाला नवीनतम सदस्य कैमरून है।
अब मित्रों बात करते हैं किम्बरले प्रोसेस के कार्य एवं लक्ष्यों की। किम्बरले प्रोसेस का मुख्य कार्य है कन्फ्लिक्ट डायमंड्स को मुख्य हीरे का जो वैध बाजार है उसमें प्रवेश करने से रोकना। अब बात उठती है कि कन्फ्लिक्ट डायमंड्स क्या है। तो कन्फ्लिक्ट डायमंड्स वह हीरा होता है जिसका उत्खनन अवैध रूप से हुआ हो, जिसके उत्खनन में मानकों का प्रयोग न हुआ हो, तथा वह हीरा जो व्यापार में अवैध रूप से प्रयोग किया जाए तथा इस अवैध धन का प्रयोग वैध लोकतांत्रिक सरकारों को पदच्युत करने में तथा आतंकवाद, अंतर्राष्ट्रीय अस्थिरता लाने में प्रयोग किया जाए। कन्फ्लिक्ट डायमंड्स बेसिकली अफ्रीकी महाद्वीप में पाए जाते हैं और यही कारण है कि इसका नाम भी किम्बर किम्बरले प्रोसेस रखा गया। मित्रों, बात करते हैं कि किम्बरले प्रक्रिया चर्चा में क्यों रही। इसलिए चर्चा में रही क्योंकि हाल ही में 12 से 16 नवंबर तक ब्रुसेल्स, बेल्जियम में किम्बरले प्रक्रिया की पूर्ण बैठक हुई तथा इस बैठक में इस प्रक्रिया के लक्षण, कार्यों और इसकी प्रगति की विवेचना की गई। भारत के लिए किम्बरले प्रक्रिया इसलिए और महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि भारत 1 जनवरी 2019 से किम्बरले प्रोसेस का अध्यक्ष चुना गया, अर्थात 1 जनवरी 2019 से किम्बरले प्रक्रिया का की अध्यक्षता भारत करेगा। भारत के विचार इसमें प्रमुखता से लागू होंगे। भारत का मानना है कि विश्व में हीरे का बाजार नियमित हो, अनियमितता न हो। क्यों? क्योंकि भारत स्वयं एक आतंकवाद पीड़ित देश है और अवैध हीरे के व्यापार अर्थात कन्फ्लिक्ट डायमंड्स का उपयोग आतंकवाद के बढ़ावा में लगता है। इसके अलावा भारत के लिए यह एक बड़ी कूटनीतिक विजय इसलिए भी है क्योंकि भारतीय कंपनियाँ अफ्रीका में बहुत बड़ा निवेश की हैं। रिलायंस, टाटा, इसके अलावा बहुत सारी कंपनियाँ हैं जो अफ्रीका में बड़ी निवेशक हैं और जब तक अफ्रीका में शांति नहीं रहेगी इन कंपनियों का कारोबार वहाँ नहीं चल पाएगा। बहुत सारे भारतीय लोग अफ्रीका में कार्य कर रहे हैं, उनके सुरक्षा के लिए भी कन्फ्लिक्ट डायमंड्स का रोका जाना बहुत ज़रूरी है। और तीसरी बात ये है कि चीन जिस तरह से अफ्रीका में अपने हाथ पांव पसार रहा है तो अफ्रीका में चीन को प्रतिसंतुलित करने के लिए भारत का किम्बरले प्रक्रिया का अध्यक्ष बनना कूटनीतिक रूप से लाभदायक हो सकता है। और चौथी बात यह है कि अफ्रीका एक दक्षिणी ये लोक, नव लोकतांत्रिक देशों का समूह अधिकतर अफ्रीका में है तो उनका भारत के साथ एक एक प्रकार का सहयोग पहले से ही चल रहा है तो वो सहयोग और मज़बूत होगा। तो इस प्रकार से किम्बरले की प्रक्रिया, किम्बरले प्रक्रिया का अध्यक्ष बनना भारत के लिए एक बड़ी कूटनीतिक विजय है। धन्यवाद दोस्तों।